Good morning students, welcome back to your maths classes. To uh, come on the page number 70. Fill in. आपको पता है मल्टीप्लाई में आपको पहले भी मैंने बताया था कि आपको टेबल लर्न होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम टू की टेबल पढ़ते हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। तो इसमें क्या होता है, टू टू का प्लस होता है। टू में टू का प्लस करेंगे फोर, फोर में टू का प्लस करेंगे सिक्स, सिक्स में टू का प्लस करेंगे एट। अब यहाँ पे देखेंगे आप फोर टू जा क्या होगा, ये आप खुद से राइट करेंगे टेबल रीड करके। फोर टू जा एट या टू फोर जा टू फोर जा एट, जो भी आंसर आएगा आप खुद से करेंगे। थ्री, थ्री में क्या होगा, थ्री की टेबल में three plus three six plus, यानी जो टेबल होता है वो भी रिपीटेड एडिशन ही होता है, मल्टीप्लिकेशन जो है वो रिपीटेड एडिशन होता है। आप ऐसे, ऐसे ऐसे प्लस करते जाओगे तो आपको बहुत लंबा करना पड़ेगा। सो, इसलिए आप मल्टीप्लाई का यूज़ करेंगे। टेबल लर्न है अगर आपको, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। ओके, अब आप क्या थ्री फाइव जा आपको यहाँ पे राइट करना है। अब ये किसकी टेबल है, फाइव की टेबल है, आप इसको भी टेबल फाइव की टेबल बोल के फिल करेंगे। और यहाँ पे जो है फाइव सेवन जा उसको भी करेंगे। फोर का टेबल यहाँ पे आपको राइट करना है, यहाँ पे आपको टेन की टेबल राइट करनी है। अभी तो आपका सिर्फ टू से टेन तक की टेबल है, उसके आगे का जब हम कराएंगे तो आपको और आगे की टेबल लर्न करनी होगी। मल्टीप्लाई बाय रिपीटेड एडिशन, अब मैं इसका एक बता देती हूँ, बाकी आपको अपने से करना है। तो फोर टू जाए, यानी टू को कितनी बार लिखना है, फोर बार। इसको कैसे रिपीटेड एडिशन में बनाएंगे, two plus two plus two plus two. Repeated addition मतलब टू को कितनी बार राइट करना है, कितने टाइम्स राइट करना है, four times. One two three four equal to eight. और यहाँ भी टू फोर ज़ा क्या होगा, ये भी आप यहाँ पे पहले राइट करिएगा, उसके बाद फिर रिपीटेड करिएगा। ओके, अब देखिए three seven multiply three means three को हमको कितनी बार रिपीट करना है, सेवन टाइम्स। तो थ्री को हम कितनी बार करेंगे, seven times. One two three Four five six seven. One two three four five six seven. Means three को हमको कितने टाइम्स राइट करना है? सेवन टाइम्स। इक्वल टू क्या होगा? यहाँ से भी आप कर सकते हैं। थ्री सेवन जा, थ्री सेवन जा, बोलिए। आप लोग रिपीट करिए, पढ़ते टाइम आप लोग टेबल बराबर याद करेंगे। ट्वेंटी वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। बाकी की ये एक्सरसाइज आप अपने से फिल करेंगे बच्चों, और टेबल आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए बिल्कुल। टेबल टू से टेन तक आप अपनी फेयर कॉपी में नोट करेंगे और लर्न करके ही राइट करेंगे। Okay, thank you students.